नमस्ते फ्रेंड्स, मैजिक हैंड वर्क में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए बहुत ही खुबसूरत और नए डिजैन का सॉल लेके आई हूँ और इसमें मैंने स्टीच बहुत कम रखा है ताकि आप असानी से कम समय में इसे तयार कर सके और इस सॉल में उन कितना लगा कुरूशिया का साइज सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगी और साथ ही डिस्केप्शन बॉक्स में भी लिख दूँगी तो बनाने से पहले आप एक बार देख लेज़ेगा इस सॉल का जो चोड़ाई है वो लगभग 27 इंच है और लंबाई मैंने 70 इंच रखा है और इसी के हिसाब से मुझे करीब साड़े 800 ग्राम उन लग गया मैं आपको ये जो पीला ओला सॉल है ये बनाना बताऊंगी और ये जो उजला ओला सॉल है इसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया था जिसे आप लोगों ने बहुत ही ज़ादा पसंद किया था और इसका जो वीडियो लिंक है वो मैं डिस्किप्शन बॉक्स में लिख दूँगी और साथ ही कमेंट में भी पिन करके लिख दूँगी ताकि आपको असानी से मिल जाए और आप ये दोनों सॉल अराम से बना सके दोनों का मैंने किनारे का जालर जो है अलग रखा है जो भी जालर आपको पसंदा है आप वो बनाईएगा और इसमें मैंने ये जो पिला वाला सॉल है इसमें मैंने दो लैन में डिजाइन को पुरा तयार किया है आप चाहे तो दूसरा लैन से डिजाइन स्टार्ट कर सकते या फिर पहला लाइन से जैसा आपका मनो उस तरीके से आप बना सकते हैं नीचे मैंने चार लाइन का बॉडर रखा है और बॉडर आपको कितना पतला मोटा रखना है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं और किनारे में मैंने चार डबल कुर्षिया का बॉर्डर रखा है दोनों तरफ अगर आपको इससे ज़्यादा मोटा रखना है तो आप ज़्यादा से करके रख सकते हैं तो इसमें मैंने चार डबल कुर्षिया किया है किनारे वाले डबल कुर्शा में मैंने डिजाइन बना दिया है और बीच में जैसा हमारा डिजाइन है उसी तरीके से मैंने किनारे का भी डिजाइन तयार किया है ये वाला आप चाहे तो बॉर्डर तक ही बना सकते हैं यहां तक या फिर आप चाहे तो नीचे तक भी जैसे मैंने बनाया है उस तरीके से भी बना सकते हैं डिजाइन और फिर नीचे हम इस तरीके से जाली वाला डिजाइन बनाएंगे और फिर नीचे जो जालर है वो मैंने यहाँ पर पत्ता वाला बनाया है इस तरीके से छोटा छोटा पत्ता बनाया है अगर आपको पत्ता पसंद है तो आप इस तरीके से बनायेगा नहीं तो आप जो हमारा उजला वाला सौल है उसके नीचे मैंने अंगूर वाला डिजाइन का जालर बनाया है आप चाहे तो इस तरीके से भी बना सकते है किनारे पर मैंने यहाँ पर चार डबल कुश्या बना करके छोड़ा है दोनों तरफ तो यह देखिए इस तरफ भी मैंने चार डबल कुश्या छोड़ा है जो पूरा हमारा लाश्ट तक बनते चाहेगा तीन हमारा ये डबल कुश्या है और चौथा वाला डबल कुश्या में मैंने डिजाइन तेयार किया है तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं और बनाने से पहले मैं आपको इसका जो लंबाई चोड़ाई है नाप करके दिखा देती हूँ तो ये देखें इसका जो चोड़ाई है वो लगभग 27 इंच है और सॉल का चोड़ाई कितना रखना है वो आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं तो किनारे का जो मैंने बॉर्डर बनाया है उसे मिला करके लगभग 27 इंच है और लंबाई मैंने 70 इंच रखा है जैसे मैंने उजला वाला सॉल का लंबाई रखा था ठीक उसी तरीके से इसका भी लंबाई जो है नीचे का जालर मिला करके 70 इंच है सौल के लिए मैंने यहाँ पर सिल्क वाला 3-ply उन लिया है और यह जो उन है आपको local craft shop में या फिर जहाँ पर आप उन खरिदते हैं वहाँ पर अराम से मिल जाएगा यह मुझे लच्छा जैसा design में मिला था जिसे मैंने खोल करके गोला बना लिया है और साथ ही कुरूशिया hook का जो size है वो 3.75 mm है सौल तो friends मैंने पहले बना लिया है मैं आपको छोटा design में ही पुरा अच्छे से बताती हूँ सबसे पहले हम chain बनाएंगे और friends अगर आप जो मैंने यह पीला ओला सौल बनाया है इसी के हिसाब से आप चोड़ाई बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आप टोटल 116 chain लिजेगा तो सबसे पहले हम chain बनाएंगे फिर हम border बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहां मैं छोटा सा बना करके दिखा रही हूँ तो यहां पर हम पहले 33 chain बनाएंगे और 33 chain में हम दोनों तरफ 4 chain का जो हमारा 4 double crochet होगा उतना हम छोड़ देंगे और बीच में हम 4 line का design बनाएंगे तो इसके लिए टोटल हमें 33 chain बनाना है तो यह हमारा 33 chain तयार हो गया उपर से हम 3 chain को छोड़ देंगे जो हमारा एक double crochet होगा इसके बाद हम 4 वाले chain से double crochet बनाना शुरू करेंगे तो अभी हमें सबी chain में बस double crochet बनाना है तो cruise में फंदा लेंगे और chain में डालती वे इस तरीके से हम निकालेंगे फिर से हम फंदा लेंगे और 3 का 2 कर देंगे फिर से फंदा लेंगे टू का वन कर देंगे तो ये हमारा डबल कुष्या हो गया तो अभी हम बॉडर अब तयार कर रहे हैं तो ऐसे ही हमें डबल कुष्या बनाते हुए लास्ट चैन तक तयार करना है तो मैं आपको लास्ट चैन तक डबल कुश्या बना करके दिखाती हूँ डिजाइन हमारा इस तरीके से दिखेगा तो ये हमारा एक लाइन का बॉर्डर तयार हो गया और इसी तरीके से हमें जितना चोड़ा बॉर्डर बनाना है उतना हम बना लेंगे तो ये हमारा लास्ट चैन तक तयार हो गया इसके बाद हम दूसरा लाइन बनाएंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे जो हमारा एक डबल कुश्या होगा इसके बाद हम डिजाइन को पलट देंगे और फिर नीचे से ये जो हमारा दूसरा डबल कुश्या है इसके ठीक उपर वाले चैन से हम डबल कुश्या बनाना शुरू करेंगे अभी हम दूसरा लाइन बना रहे हैं जो हमारा दूसरा बॉर्डर होगा तो यहां से ये जो डबल कुश्या है इसके उपर वाले चैन से हम डबल कुश्या बनाते चाएंगे और लाश्ट वाला चैन तक हम बनाएंगे तो मैं आपको यहां तक बना करके दिखाती हूँ तो यह हमारा दो लाइन का डबल कुश्या तयार हो गया और फ्रेंड्स यहां मैंने एक चैन जादा ले लिया था इसलिए मैं किनारे का एक चैन जो है छोड़ रही हूँ और इसके बाद मैं आपको तीसरा लाइन बनाना दिखा देती हूँ तो फिर से हम तीन चैन लेंगे और डिजैन को पलट करके हम डबल कुश्या बनाते जाएंगे तो इसी तरीके से आपको जितना चोड़ा बॉर्डर रखना है आप बनाते चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको दो लाइन का बॉर्डर बनाने के बाद डिजैन बनाना बता रही हूँ तो इसे मैं अभी खोल दे रही हूँ इसके बाद हम डिजैन कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ अभी हम उपर का डिजाइन बनाएंगे बॉर्डर हमारा तयार हो गया तो हमने पहले चैन बनाया फिर हमने चार लाइन का बॉर्डर तयार किया और मैं आपको दो लाइन का बॉर्डर बनाने के बार डिजाइन बताऊंगी तो उपर हम किनारे तरफ यहाँ पर चार डबल कुशिया छोड़ देंगे जो हमारा उपर तक बॉर्डर जाएगा दोनों तरफ हम चार चार चैन चार डबल कुशिया के लिए छोड़ देंगे और बीच में हम डिजाइन बनाएंगे यह मैंने 3 बना लिया और 4 में मैंने डिजैन बनाया है तो 4 डबल कुश्या किनारे तरफ हम छोड़ेंगे तो इसके लिए हम पहले यहाँ पर 3 चैन बनाएंगे जो हमारा 1 डबल कुश्या होगा और इसके बाद हम डिजैन को पलट देंगे और हम नीचे से तीन डबल कुष्या के उपर हम तीन डबल कुष्या और बना लेंगे तो टोटल हमारा चार डबल कुष्या हो जाएगा हमारा किनारे का बॉर्डर तयार हो जाएगा और इसके बाद हम डिजाइन बनाएंगे बीच का अभी हम टोटल 33 चैन में डिजाइन तियार कर रहे हैं तो दोनों तरफ हमारा 4 चैन में 4 डबल कुश्या किनारे का बॉर्डर निकलेगा और बीच में हम 4 लाइन का डिजाइन बनाएंगे तो अभी हम डिजाइन तियार करेंगे बॉर्डर हमारा बन गया है तो अभी हम नीचे से एक और ये दो, दो चैन को छोड़कर तीसरे वाले चैन में हमें चार डबल कुश्या तयार करना है तो ये हमारा एक डबल कुश्या हो गया, इसी में हम बनाते जाएंगे दूसरा डबल कुश्या, तीसरा, और ये चौथा एक ही चैन में हमने चार डबल कुश्या तयार कर लिया और इसके बाद हम फिर से इसमें दो चैन बनाएंगे और इसी चैन में हम चार डबल कुश्या और तयार करेंगे, तो ये हमारा एक और ये दो इसके बाद हम इसी चैन में फिर से 4 डबल कुष्चिया तयार करेंगे जैसे कि हमने पहले बनाया तो यह हमारा एक हो गया दो तीन और यह चार तो यह हमारा पहला डिजाइन जो है तयार हो गया और यह डिजाइन हमारा आगे बढ़ते चाहेगा तो इसी तरीके से हमें तीन डिजैन और तयार करना है तो हमने एक चैन में चार डबल कुश्या, दो चैन, चार डबल कुश्या तयार कर लिया और इसके बाद हम फिर से नीचे से दो चैन को छोड़ कर तीसरे वाले चैन में हम कुरूस को डालेंगे एक और ये दो, दो को छोड़ करके हम तीसरे वाले में कुरूस को डालेंगे और फंदे को बाहर करते हुए हम टू का वन कर देंगे तो ये हमारा सिंगल कुष्या हो गया इसके बाद हम फिर से दो चैन को छोड़ करके तीसरे वाले चैन में चार डबल कुश्या, दो चैन, चार डबल कुश्या बना लेंगे, जैसे कि हमने पहले बनाया था, तो ये हमारा दूसरा डिजाइन अभी तयार हो रहा है, तो ये हमारा एक डबल कुश्या हो गया, दो डबल कुश्या, तीन, और ये चार, इसके बाद हम दो चैन लगा तो यह हमारा एक और यह दो और इसी में हम फिर से चार डबल कुश्या तैयार कर लेंगे तो हमारा दूसरा डिजाइन तैयार हो जाएगा हमारा दूसरा डिजाइन तैयार हो गया फिर से हम नीचे से दो चैन छोड़ करके तीसरे वाले चैन में कुरूस को डालेंगे उनको इस तरीके से बाहर करते हुए हम टू का वन कर देंगे तो यह हमारा सिंगल कुश्या हो गया तो हमारा दो डिजाइन तैयार हो गया और हम दो डिजाइन तैयार कर लेते हैं और किनारे में हम चार डबल कुश्या बनाएंगे जो हमारा बॉर्डर होगा इस तरीके से तो मैं आपको पूरा यह लैन बना करके अच्छे से दिखाती हूँ हमारा चौथा डिजाइन तयार हो गया इसके बाद हम चार डबल कुश्या बनाएंगे तो हम नीचे से दो चैन छोड़ करके बचे हुए चार चैन में हम चार डबल कुश्या तयार कर लेंगे डिजाइन हमारा इस तरीके से तयार हो गया अब हम इसके आगे का डिजाइन बनाएंगे दोनों तरफ हमने चार-चार डबल कुश्या का बॉڈर बनाया और बीच में हमने चार लाइन का डिजाइन तयार किया इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन लगा देंगे जो हमारा एक डबल कुश्या होगा और डिजाइन को हम पलड देंगे और नीचे ये जो हमारा तीन डबल कुश्या है इसके ठीक उपर हम और तीन डबल कुश्या निकाल लेंगे हमारा चार डबल कुश्या तयार हो गया किनारे का हमारा बॉर्डर तयार हो गया अब हम ये जो हमने दो चैन बनाया था इसके बीच में हम डिजाइन बनाएंगे तो ये हमने ये वाला लाइन जो है तयार कर लिया अब हम इसके उपर ये वाला लाइन बना रहे है और इसके बाद हम ये बनाएंगे जो हमने नीचे बनाया तो बस ये जो दो लाइन का डिजाइन है ये डिजाइन जो है हमारा पूरा आगे बढ़ते जाएगा तो अभी हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे ये हमारा एक दो और ये तीन इसके बाद ये जो हमारा बीच में जाली है दो चैन का तो इसके बीच में हम एक डबल कुश्या तीन चैन एक डबल कुश्या तयार करेंगे तो यह हमारा एक ।बल कुश्या हो गया है, इसके बाद हम तीन चैन बनाएंगे, तो यह हमारा एक, दो, और यह तीन और इसके बाद हम इसी के बीच में हम एक और डबल कुश्या बना लेते हैं, इसके बाद हम फिर से यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे, और यह जो हमारा पूरा तयार करना है डिजाइन हमारा इस तरीके से आगे बढ़ते जाएगा किनारे हमने ये बॉर्डर तयार किया और इसके बाद हमने तीन चैन लिया फिर बीच में हमने एक डबल कुष्या तीन चैन एक डबल कुष्या तयार किया इसके बाद हमने तीन चैन लिया और फिर दूसरे वाले डिजाइन के ऊपर एक डबल कुश्या तीन चैन एक डबल कुश्या बना लिया बस ऐसे ही हमें डिजाइन को आगे बढ़ाते जाना है फिर से हम यहाँ पर तीन चैन लेंगे और तीसरे वाले डिजाइन के ऊपर हम एक डबल कुश्या, तीन चैन, एक डबल कुश्या तयार कर लेंगे हमारा चारो डिजैन के उपर डिजैन जो है तयार हो गया और इसके बाद हम यहाँ पर फिर से तीन चैन बनाएंगे और यहाँ पर किनारे जो हमारा चार डबल कुश्या का बॉडर है तो इसके उपर हम फिर से चार डबल कुश्या बना लेंगे और ये लाइन जो है हमारा पूरा तयार हो जाएगा हमारा चार डबल कुर्षिया तयार हो गया और ये लाइन हमारा पूरा बन गया अब हम जैसे हमने नीचे ये जो हमने चार डबल कुर्षिया दो चैन चार डबल कुर्षिया बनाया था तो ठीक उसी तरीके से अब हमें बनाना है तो पहले हम किनारे का बॉर्डर बना लेते हैं तो तीन चैन लेके हम डिजाइन को पलट देंगे और ये जो हमने नीचे यहां पर बनाया है अब हमें इसके बीच में बनाना है तो तीन चैन हमारा तयार हो गया अब हम तीन डवल कुशिया के उपर तीन डवल कुशिया बना लेते हैं तो हमारा चार डवल कुशिया का बॉर्डर जो है तयार हो जाएगा हमारा चार डवल कुशिया तयार हो गया इसके बाद हमें यहाँ पर चैन नहीं लेना है सीधा हमें जाली के बीच में चार डबल कुष्या दो चैन चार डबल कुष्या बनाना है तो ये हमारा एक डबल कुष्या हो गया दो डबल कुष्या तीन और ये चार इसके बाद हम इसमें दो चैन लेंगे और इसी के बीच में हम फिर से चार डबल कुश्या त्यार कर लेंगे इसके बाद हमने जो नीचे तीन चैन बनाया था इसमें हमें एक सिंगल कुश्या बनाना है तो कुरूस को हम चैन के नीचे से डालेंगे फंदे को लेते हुए हम बाहर करेंगे फिर हम फंदा लेते हुए टू का बन कर देंगे तो यह हमारा सिंगल कुश्या हो गया जैसे कि हमने नीचे बनाया था और इसके बाद हम फिर से यहां पर 4 डबल कुश्या, 2 चेन चार डबल कुश्या तयार कर लेंगे तो बस इसी तरीके से ये लैन हमें पूरा तयार करना है फ्रेंट सब ये डिजाइन एक फार जरूर बनाईएगा बस हमारा दो लैन में ही डिजाइन तयार हो जाता है ये डिजाइन एक बार जरूर ट्राइ किजिएगा हमारा दूसरा डिजाइन भी तयार हो गया इसके बाद हम फिर यहाँ पर एक सिंगल कुष्या बनाएंगे और फिर से हम जाली में चार डबल कुष्या दो चैन चार डबल कुष्या तयार कर लेंगे डिजाइन हमारा इस तरीके से दिखेगा और हमें ऐसे ही लाश्ट तक तैयार करना है तो मैं आपको पुरा बना करके दिखाती हूँ यहां पर हम चार डबल कुर्षया दो चैन चार डबल कुर्षया बनाएंगे फिर यहां पर एक सिंगल कुर्षया फिर यहां पर चार डबल कुर्षया दो चैन चार डबल कुर्षया और इसके बाद हम किनारे का यह वाला जो बॉर्डर है वो हम बनाएंगे तो एक डबल कुर कुषिया के उपर एक इस तरीके से हम 4 डबल कुषिया तयार कर लेंगे हमारा 4 डबल कुषिया तयार हो गया इसके बाद हम 3 चैन लगा देंगे तो यह हमारा डिजाइन जो है उपर बनाना है तो बस ऐसे ही दो लैन का जो डिजाइन है हमारा आगे बढ़ते चाहेगा तो हमने तीन चैन बना लिया अब हम यह जो नीचे वाला हमने जो बनाया था अब हम इसके उपर बनाएंगे तो अभी हम यहाँ पर तीन डबल कुश्या के उपर तीन डबल कुश्या बना लेते हैं तो हमारा किनारे का बॉर्डर जो है तयार हो जाएगा इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे एक दो और ये तीन और फिर यहाँ पर बिचो बिच दो चैन के बीच में हम एक डबल कुश्या तीन चैन एक डबल कुश्या तेयार कर लेंगे फिर से हम तीन चैन बनाएंगे यह हमारा एक, दो, तीन और दूसरे वाले डिजैन के बीच में हम एक डबल कुश्या, तीन चैन, एक डबल कुश्या बना लेंगे तो बस इसी तरीके से हमारा डिजैन जो है आगे बढ़ते चाहेगा फ्रेंड्स आपको जितना लंबा, सॉल का लंबाई रखना है उसी के हिसाब से आप बना लीजिए और लाश्ट में जो हमारा, जैसे हमने सुरू में चार लाइन का बॉर्डर बनाया था उसी तरीके से हमें लाश्ट में भी चार लाइन का बॉर्डर बनाना है तो वो मैं आपको सॉल में बना करके दिखाती हूँ सबसे लाश्ट में हमने जो डिजाइन बनाया है ये वाला एक डबल कुश्या, तीन चैन, एक डबल कुश्या वहां तक हमें बनाना है उसके बाद मैं आपको बॉर्डर बताती हूँ तो ये देखे, ये मैंने पूरा सॉल तयार कर लिया है जितना लंबा मुझे बनाना है और लाश्ट वाला लाइन हमारा इस तरीके से तयार होगा और इसके बाद हम चार लाइन का बॉर्डर बनाएंगे ये जो हमने चार लाइन का बनाया है ये मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ अभी हम बॉर्डर बनाएंगे तो ये डिजाइन हमारा पूरा तयार होगया और इस डिजाइन के बाद ही हम बॉर्डर तयार करेंगे तो सबसे पहले हम किनारे वाला बॉर्डर तयार करेंगे तो इसके लिए हम पहले तीन चैन बनाएंगे और तीन डवल कुश्या बनाएंगे जो हमारा किनारे का बॉर्डर त्यार हो जागा तो ये हमारा एक, दो और ये तीन डिजैन को पलट देंगे और तीन डवल कुश्या के उपर हम पहले तीन डवल कुश्या निकाल लेंगे जो हमारा किनारे का बॉर्डर होगा इसके बाद हमने तीन नीचे जो है तीन चैन बनाया था तो यहाँ पर हम तीन डबल कुश्या निकाल लेंगे तो यह हमारा एक दो और यह तीन इसके बाद यह जो हमारा जाली है यह दो डबल कुश्या के बीच में यहाँ से हम दो डबल कुश्या निकाल लेंगे तो यह हमारा एक और यह दो और इसके बाद फिर से यह जो हमारा तीन चैन है इसके बीच में हम तीन फिर उसके बाद दो फिर तीन फिर दो इस तरीके से हम डबल कुशिया लाश्ट तक निकालते जाएंगे और फिर हम लाश्ट में किनारे का चार डबल कुशिया तयार कर लेंगे तो वहां तक मैं आपको बना करके दिखाती हूँ डिजाइन हमारा इस तरीके से दिखेगा और हमारा पहला लाश्ट का बॉर्डर जो है तयार हो जाएगा तो मैं आपको पूरा लाश्ट तक बना करके दिखाती हूँ तो यह हमारा लाश्ट तक डिजाइन जो है पूरा तयार हो गया और हमारा एक लाइन का बॉर्डर तयार हो गया और अब हमें बस तीन लाइन का बॉर्डर तयार करना है नीचे जो हमने एक लाइन का डबल कुश्या बनाया उसके ठीक उपर हम फिर से डबल कुश्या बनाएं तो किनारे हम पहले तीन चैन लगा देंगे जो हमारा एक डबल कुश्या होगा और इसके बाद जितना भी चैन है सभी में हम डबल कुश्या बनाते जाएंगे और दूसरा लाइन का बॉर्डर हम तयार कर लेंगे तो यह हमारा इस तरीके से बॉर्डर जो है बनते जाएगा तो हमने नीचे एक बना लिया यह हमारा दूसरा लाइन का बॉर्डर बन रहा है इसी तरीके से हम दो लाइन का और बॉर्डर बना लेंगे तो मैं आपको चार लाइन जो है पूरा बना करके दिखाती हूँ झाल झाल तो यह हमारा चार लाइन का बॉर्डर तयार हो गया जैसे हमने शुरू में चार लाइन का किया था उसी तरीके से अब हम किनारे का जाली और नीचे का डिजाइन बनाएंगे अभी हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे यह हमारा तीन चैन हो गया डिजाइन को हम पलट देंगे और सबसे पहला वाला यह हमारा पहला चैन है दूसरा चैन को छोड़कर तीसरे वाले चैन में हम इसे लॉक करेंगे और फिर से हम तीन चैन बनाएंगे और नीचे से दो चैन छोड़ करके तीसरे वाले चैन में इसे हम लॉक करेंगे तो यहां मैंने तीन-तीन चैन करते हुए पहला लैन का जाली तयार किया है अगर आपको बढ़ा करके बनाना है तो आप ज्यादा से करके चैन ले सकते हैं यहां मैं छोटा-छोटा साइस का जाली बना रही हूं तो इ इसी तरीके से हम लाश तक बना लेंगे सबसे किनारे वाला जो जाली रहगा उसमें हम इस तरीके से पहले दो चैन लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर एक डबल कुर्शा बना लेंगे यह हमारा पहला लाइन का जाली तैयार हो गया और इसके बाद हम फिर से यहाँ पर चैन लगा देंगे तो ये हमने तीन चैन लगा दिया और इसके बाद हम design को पलट देंगे और फिर हम जितना भी जाली है सभी के बीच में हमें चैन बनाना है तो सबसे पहला वाला जाली में हम cruise को डालेंगे उनको बाहर करते वे इसे हम इस तरीके से lock करेंगे इसके बाद हम फिर से यहां पर तीन चैन बनाएंगे और नीचे वाला जो जाली है इसमें हम लॉक करके फिर से तीन चैन बनाएंगे तो बस इसी तरीके से हमें ये लैन जो है पूरा तयार करना है अगर आपको अभी लगे कि जाली थोड़ा बड़ा बनाना है तो आप चैन जो है जादा से करके ले सकते हैं बस डिजाइन हमारा इसी तरीके से आगे बढ़ते जाएगा बस हम जब भी किनारे का डिजाइन बनाएंगे तो वहाँ पर हम दो या फिर तीन चैन ले करके हम एक डबल गुश्या बना देंगे जिससे की हमारा किनारे का डिजाइन जो है सही से आगे बढ़े अब हम तीसरा लायन बनाएंगे तो फिर से हम चैन लेंगे और अभी मैं चैन को बढ़ा रही हूँ तो अभी मैंने यहाँ पर 4 चैन ले लिया अभी इस लायन में हम 4 चैन करती हुए जाली तयार करेंगे तो मैं आपको पूरा जाली जो है बना करके अच्छे से दिखा देती हूँ बीच में जो जाली है वो बनाले का तरीका हमारा एक ही रहेगा सभी जाली के बीच से हम जाली बनाएंगे और बस हमें किनारे वाला जो जाली है ये वाला जाली यहां पर बस हमें दो या तीन चैन लेकरके एक डबल कुष्या बनाना है तभी हमारा जाली जो है अच्छे से सेट होगा तो ये हमारा तीसरा लाइन भी तयार हो गया और इसी तरीके से जितना चोड़ा आपको जाली बनाना है उतना आप बना लिजे और इसके बाद हम किनारे का पत्ता वाला जालर तयार करेंगे तो ये हमारा किनारे का जाली तयार हो गया टोटल मैंने 6 लैन में जाली तयार किया है अब हम किनारे का पत्ता वाला जालर बनाएंगे पत्ता वाला जालर बनाने के लिए हम सबसे पहला वाला जो जाली है वहाँ से हम बनाना सुरू करेंगे तो इस तरीके से हम उनको पकड़ती हुए हम बीचो बीच जाएंगे यह हमारा बीचो बीच हो गया और यहाँ पे हम बनाएंगे तो सबसे पहले हम तीन चैन बनाएंगे यह हमारा दूरी हो गया और इसके बाद हम चार चैन लगाएंगे उपर से ये जो हमारा चौथा वाला चैन है 1, 2, 3, 4 ये चौथा वाला चैन में हम 2 डबल कुश्या त्यार करेंगे तो ये हमारा 1 डबल कुश्या हो गया और ये 2 इसके बाद इसमें हम 3 चैन लगा देंगे यह हमारा एक, दो और यह तीन नीचे यह जो हमारा दोनों उन है इस दोनों के बीचो बीच हम कुरूज को डालेंगे और फंदे को लेते हुए हम इस तरीके से बाहर निकाल देंगे और फिर जैसे हमने पहले दो डबल कुशिया बनाया था तो इसी चैन में हम दो डबल कुशिया बना लेंगे तो ये हमारा एक हो गया और ये दो और इसके बार इसमें हम तीन चैन लगा देंगे और जहां से हमने बनाना शुरू किया था यहां पर इसे हम एक बार अच्छे से लॉक कर देंगे और इसके बाद नीचे ये जो हमारा चैन है ये जो नीचे हमने चैन बनाय था तो सबसे लाश्ट वाले चैन में हम कुरूस को डालेंगे उनको बाहर करती हुए इसे हम इस तरीके से लॉक करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन बना देंगे जो हमारा दो पत्ते का बीच का दूरी होगा और इसके बाद वाले जाली में इसे हम लॉक कर देंगे तो यह हमारा सुन्दर सा पत्ता तयार हो गया बस इसी तरीके से हमें सभी जाली में पत्ता बनाना है मैं आपको एक और पत्ता बना करके दिखा देती हूँ नाय आपको एक और पत्या यह झूड़ हो एक और झाल करके दिखाँ विगावेदी का . अवाल पना करके दिफ दिटी त्रय मुड़ मुड़ pastý 151 00. विऎ मुड़ कि दो एक औरत बे दूशार कर äischen की दोती हैं के ऴूब तो ये हमारा दूसरा पत्ता भी तेयार हो गया और बस इसी तरीके से हमें सभी जाली में पत्ता बनाते जाना है तो मैं आपको पूरा लाश्ट तक पत्ता बना करके दिखा देती हूँ पूरा लाश्टक पत्ता बनने के बाद हम थोड़ी सी दूरी पर कैची की मदद से उनको कट कर लेंगे और फिर हम पीछे उनको अच्छे से बांध लेंगे हमारा एक तरफ का जालर जो है जाली के साथ तयार हो गया और बस इसी तरीके से हमें दूसरे तरफ भी जाली तयार करना है और फिर किनारे में हम पत्ता वाला जालर तयार करेंगे तो मैं आपको पूरा तयार करके दिखाती हूँ अब मैं आपको किनारे का ये जो डिजाइन है ये बनाना बता देती हूँ मैंने एक तरफ का बना लिया है दूसरे तरफ का मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ तो दूसरे तरफ का ये जो हमारा जाली है तो इसके किनारे से हम बनाना सुरू करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम उन को इस तरीके से जोड़ेंगे यहाँ पर मैं जाली से बनाना शुरू कर रही हूँ तो आप चाहे तो बॉर्डर से भी बनाना शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर हम उनको पहले इस तरीके से अच्छे से जोड लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर चैन बनाएंगे तो यहां हम तीन चैन बनाएंगे यह हमारा एक डबल कुश्या हो गया और यह दूसरा डबल कुश्या एक और हम बना लेते हैं तो टोटल हमारा तीन डबल कुश्या तयार हो गया इसके बाद इसमें हम तीन चैन लगाएंगे और नीचे ये जो हमारा दोनों उन है इसके बीचों बीच हम कुरूस को ले जाएंगे और हम फंदे को बाहर निकालेंगे और फिर हम इसी में फिर से तीन बार डबल कुरूशिया बना लेंगे बनाने का तरीका हमारा बहुत ही जादा आसान है जैसे हमने बीच में डिजाइन बनाया था उसी तरीके से हमें बनाना है और इसके बाद थोड़ी सी दूरी पर हम यहाँ पर इसे अच्छे से लॉक करेंगे और इसके बाद हम फिर से थोड़ी से दूरी पर ये design को हम बना लेंगे यहाँ पर तो बस ऐसे ही हमें ये line जो है पूरा last तक तयार करना है तो फिर से हम यहाँ पर 3 double crochet बनाएंगे 3 chain फिर 3 double crochet फिर थोड़ी से दूरी पर इसे हम lock करेंगे बस इसी तरीके से हमें design को last तक तयार करना है प्रहाँ जो तो यह हमारा पूरा बॉर्डर तक डिजाइन जो है तयार हो गया और इसके बाद यह जो हमारा जाली है इसमें भी हम दो बार और डिजाइन बना लेते हैं जैसे कि हमने शुरू में बनाया था तो मैं आपको पूरा बना करके अच्छे से दिखाती हूँ तो यह हमारा लाच तक किनारे का डिजाइन जो है तयार हो गया और इसके बाद आपको पूरा पूरा बना करके अच्छे से दिखाती है हम थोड़ी से दूरी पर कैची की मदद से उनको कट कर देंगे और पूरा बनने के बाद हम लाच्ट में पीछे की तरफ हम कुरूस की मदद से पहले उनको अंदर करेंगे और अच्छे से बांध लेंगे और जो हमारा एक्ट्रा उन रहेगा उसे हम कट करके निकाल देंगे तो फ्रेंड्स यहां हमारा पूरा डिजाइन अच्छे से तयार हो गया और आसा करती हूँ कि आपको यह डिजाइन जरूर पसंद आया होगा और आप भी यह डिजाइन एक बार जरूर बनाएगा इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा असान है कम समय में ही जल्दी से तयार हो जाता है और अगर आपको यह दोनों सॉल का डिजाइन पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंट और फ्रेंड्स फेमली के साथ सेर कर दिजेगा और जल्दी मैं आपके साथ एक नए डिजाइन के साथ मिलती हूँ और आपने अपना समय निकाला और पूरा वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिरा मिलते हैं नए डिजाइन के साथ थैंक यू